Hello my YouTube family, hey guys, आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज मैं इस ब्लाउज़ की stitching बताऊंगी। देखिए हमने फोर टक्स का ब्लाउज़ सिला है और कितना फिनिशिंग के साथ सिला है। देखिए पीछे का भी हमारा जो बेल्ट है कितना फिनिशिंग के साथ लगा है। तो आप घर पे सिलाई करते हैं तो इस प्रकार से अगर सिलाई करेंगे तो आपके कस्टमर भी बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले देखिए हमने यहाँ पे स्टिच किया है, तो आपको दिखा रहे हैं कितने अच्छी तरीके से हमारा पफ बन के तैयार है। अगर जब हम होम बुटीक करते हैं तो अगर घर पे सिलाई करते हैं इस प्रकार से फिनिशिंग के साथ करेंगे ना तो हमारे कस्टमर भी खुश रहेंगे और अच्छे तरीके से भी आएंगे भी। तो इस प्रकार से देखिए कितना फिनिशिंग के साथ हमने सिलाई किया है। तो वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक। अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए तो कृपया प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। यहाँ पे सबसे पहले हमने कपड़े को और अस्तर को स्टिच कर लिया है सिलाई से। अगर आपके पास गोद है तो गोद से भी सिलाई कर सकते हैं, अन्यथा सुई धागे से भी टाँक सकते हैं। तो आपको जो सुविधा पड़े वो कर सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए हमने डॉट का जो निशान लगाया था उसको सिलाई करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए तिरछे किस तरह से हमें डॉट को सिलाई करना चाहिए, तो इस प्रकार से हमें सिलाई करना चाहिए। आगे भी पक्का कर देंगे। अगर आगे पक्का नहीं उधर करते हैं तो जिधर हम ख़त्म करते हैं उधर हमें पक्का ज़रूर से सिलाई करनी है। इससे ये फ़ायदा होता है कि हमारी जो सिलाई होती है वो नहीं खुलता है और ब्लाउज लंबे समय तक चलता है, जिससे कस्टमर खुश रहता है। तो छोटी-छोटी गलतियाँ होती हैं जो कि महिलाएं कर देती हैं। अब यहाँ पे देखिए हम फैब्रिक को कटिंग कर दिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कटिंग करने के बाद यहाँ पे हमने इस डॉट को भी लगा दिया है। तो डॉट लगाने का सबसे आसान तरीका है, देखिए हम जिधर से शुरू करेंगे उधर हमारा चौड़ा रहेगा और इस तरह से तिरछा में लाते लाते कम करेंगे और आगे की तरफ पक्का करते सिलाई हुए कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये डॉट जो नीचे वाला है दो इंच का था, तो उसको भी हमने स्टिच कर लिया। तो आप अपने चेस्ट के हिसाब से अपना डॉट क्रिएट करिएगा। तो ये हमारा छत्तीस साइज का ब्लाउज है। अगर इस ब्लाउज की कटिंग आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे अपलोड है और इस वीडियो के एंड में भी हम दे देंगे। तो अब देखिए मेन जो हमारा प्रॉब्लम है बेल्ट कैसे अटैच करें कि हमारा फिनिशिंग के साथ हो, तो सबसे प्रॉपर तरीका देखिए किस तरह से हम बेल्ट अटैच करेंगे। जो हमारा अस्तर साइड रहता है उधर अस्तर रखेंगे और जिधर की साइड ब्लाउज़ का कपड़ा रहता है उधर ब्लाउज की तरफ कपड़ा रखेंगे। तो थोड़ा सा हम हाफ इंच एक्स्ट्रा की तरफ करके बाहर की तरफ करके जब इसको निकालेंगे तो सीधा करेंगे तो हमारा बराबर आएगा। और जो हमने नीचे देखिए यहाँ पे सिलाई लगाया है अच्छे तरीके से बस यहाँ पे देखिए सिलाई हमने लगाया है ना, उसी को देखते हुए सिलाई लगाएँगे ताकि हमारा तीनों कपड़ा जो है एक बराबर सिलाई हो और परफेक्ट तरीके से हो, बराबर हो। तो इस तरह से थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, बट फिनिशिंग इतनी ज़बरदस्त आएगी ना कि हाँ कस्टमर खुश हो जाएगी कि हाँ कोई ब्लाउज तो सिला है। बट आप टेंशन ना लीजिए, अगर आपको नहीं आता है तो एक से दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो ज़रूर आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए बराबर करके हम सिलाई लगाते चलेंगे। तीनों कपड़े को बराबर से रखना है। तो यहाँ पे बराबर करते हुए एक सिलाई लगा देंगे। अगर इसमें आप डबल सिलाई नहीं लगाएँगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस वाले जो बेल्ट में जोड़ते हैं उसमें यही फ़ायदा होता है। टाइम तो थोड़ा लगता है बट एकदम फिनिशिंग के साथ आता है और एक ही सिलाई में काम चल जाता है। अब ऊपर से हम कपड़े को इस तरह से रोल रोल एकदम पतला करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि हम कपड़े को रोल रोल क्यों कर रहे हैं, तो लास्ट में देख ही लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए अब हम कपड़े को फोल्ड करके बेल्ट के अंदर रख दिए हैं। बेल्ट के अंदर रखने के बाद हमें जितना मार्जिन छोड़ना था उतना पे सिलाई लगाएँगे। तो हमें ज़्यादा एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं छोड़ा था, इसलिए कम पे ही सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पे देखिए हमने सिलाई को लगा लिया है। अब इसमें जो हम ब्लाउज का कपड़ा सब रोल करके डाले थे उसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पे बाहर निकालने के बाद देखिए अच्छे तरीके से हमारा बेल्ट जो है लग गया है। तो हम एक बार नाखून से इस तरह से दबा के सेट कर देंगे। देखिए कितना फिनिशिंग के साथ हमारा बेल्ट लग के तैयार है। तो ये हमारा आइडिया कैसा लगा, इसके लिए आप तो एक लाइक कर ही दीजिएगा और कमेंट में अवश्य बताइएगा कि हाँ आपको कैसा लगा आइडिया। तो अब ऊपर से देखिए जो हमारा बेल्ट जहाँ था ना वहीं पे एक सिलाई लगाएंगे, एकदम सेम जहाँ बेल्ट था वहीं पे लगाएंगे और दूसरी सिलाई है वो एक चाप की दूरी पे लगाएंगे। तो देखिए इस प्रकार से अगर हम डबल सिलाई लगाते हैं तो हमारा जो बेल्ट का फिनिशिंग है और ही अच्छा लुक देता है और अच्छे तरीके से बैठ जाता है। अब यहाँ पे जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा उसको हम कटिंग कर देंगे। तो देखिए हमने उल्टा करके जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कटिंग कर दे रहे हैं। आशा करते हैं कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ कृपया लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये आपको आइडिया कैसा लगा। तो हमने बेल्ट की साइड की भी एक्स्ट्रा कपड़ा को कटिंग कर देना है। देखिए गले की साइड भी हमने एक्स्ट्रा कट कटिंग कर दिया है।
अब होता है हमारे ब्लाउज का फिनिशिंग रूप। तो देखिए इतना अच्छे तरीके से बन के पफ तैयार हुआ है। हमको तो पता नहीं, अगर हमें तो बहुत ज़्यादा पसंद है, हमारे कस्टमर सारे खुश होते हैं। अगर आपको पसंद आया हो आपके कस्टमर को तो एक बार ज़रूर कस्टमर का इस तरह से ब्लाउज सिलिएगा तो कस्टमर बहुत ज़्यादा खुश होंगे। तो फाइनल लुक देखिए कुछ इस प्रकार से आया है, कितना अच्छा ज़्यादा पफ बना है। और तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।